हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिन भी स्टूडेंट ने BBA प्रोग्राम लिया हुआ है तो उनके लिए जो है मैं उनका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेके आ रखा हूँ 2023 का। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को जो है जो आपका यहाँ पे बुक का कोड है सबसे पहले यहाँ पे शो हो रहा होगा BBA 601। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको जो है बुक का नाम शो हो रहा है। उसके बाद जो है आपको जो आपका जो प्रोग्राम है उसका नाम शो हो रहा है। और ये जो क्वेश्चन पेपर है ये जो है सिक्स्थ सेमेस्टर का है, एग्जामिनेशन 2023 जून में जो एग्ज़ाम हुए हैं उनका। तो चलिए अभी देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके एग्ज़ाम में पूछे गए थे। और जो अभी आपका एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों उसमें जो है यहाँ से कुछ क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा कि ये जो क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं एक बार जो है आप लोगों को ये जो क्वेश्चंस जो हैं इनके जो आंसर हैं वो एक बार देख लेने हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको डिवाइड किया गया है दो सेक्शन में। पहला सेक्शन है आपका ए, दूसरा है बी। तो ए में जो है आप लोगों के पास यहाँ पे जो है पाँच क्वेश्चन हैं और पाँच में से सिर्फ आपको जो है यहाँ पे दो क्वेश्चन का ही आंसर करना था। और यहाँ पे जो है एक जो क्वेश्चन है वो है यहाँ पे उन्नीस नंबर का। तो यानी जो हमारा सेक्शन ए है वो है हमारा थर्टी टू मार्क्स का, सॉरी थर्टी एट मार्क्स का। तो जो ये थर्टी एट मार्क्स का जो ये सेक्शन ए है यहाँ से दोस्तों आपका जो है एक या दो क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि ये जो क्वेश्चन आपको अभी शो हो रहे हैं इनके जो आंसर हैं एक बार आप लोग देखें। और अगर यहाँ से एक क्वेश्चन भी रिपीट होता है आपके एग्जाम में तो आप लोगों की जो है उन्नीस नंबर यहाँ से कंफर्म हो जाएंगे। और दोस्तों बता दूं आप लोगों को कि मैंने आप लोगों के लिए एक WhatsApp Group भी बनाया हुआ है। अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद आ जाएगा सेक्शन बी। तो सेक्शन बी में यहाँ पे जो है आप लोगों के पास यहाँ पे आठ क्वेश्चन आएंगे। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है इसमें भी आठ क्वेश्चन थे। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो क्वेश्चंस आपको शो हो रहे हैं कोशिश कीजिएगा कि हर एक क्वेश्चंस का आंसर आप लोग देखें, क्योंकि यहाँ पे जो सेक्शन बी है यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है वो है आठ नंबर का। तो यानी अगर यहाँ से जो है एक या दो क्वेश्चन भी रिपीट हो जाते हैं तो आपके यहाँ पे सोलह मार्क्स यहाँ से कंफर्म हो जाएंगे। तो टोटल आपके अगर ये जो थर्टीन क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिखाए गए हैं, थर्टीन में से अगर तीन या चार क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं आपके एग्जाम में तो ईजिली आप लोग जो है फोर्टी प्लस क्रॉस कर पाएंगे इस सब्जेक्ट में, ठीक है। और यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि जो आपके अदर सब्जेक्ट हैं सिक्स्थ सेमेस्टर के, तो उसकी जो वीडियोज़ हैं यहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी आप लोगों को, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.